इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Valance OD 250 Eazy Glide tablet PR एक दवा है जिसका इस्तेमाल मिर्गी के इलाज में किया जाता है। यह दौरे यानी कि फिट बैठता है को रोकने और नियंत्रित करने में मदद करता है। इसका उपयोग माइग्रेन की रोकथाम में भी किया जाता है। कभी कभी इसका उपयोग द्विध्रुवी विकार के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। Valance OD 250 Eazy Glide tablet PR अकेले या अन्य दवाओं के साथ संयोजन में इस्तेमाल किया जा सकता है। खुराक और आपको इसे कितनी बार लेने की आवश्यकता है यह आपके डॉक्टर द्वारा तय किया जाएगा ताकि आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। आप इस दवा को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं, लेकिन सबसे अधिक लाभ पाने के लिए इसे हर दिन एक ही समय पर लें। आमतौर पर काम करने में कुछ हफ्ते लगते हैं। यह दवा नियमित रूप से और जब तक आपको सलाह दी जाती है तब तक लेना महत्वपूर्ण है, भले ही आप अच्छा महसूस करें। खुराक की कमी से दौरे पड़ सकते हैं और यदि आप रुक जाते हैं तो आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। इसे कभी भी अचानक नहीं रोकना चाहिए। इस दवा के सबसे आम Side effects में सिरदर्द, धुंधली दृष्टि, मतली, उल्टी, चक्कर आना, थकान और अस्थिरता शामिल हैं। इनमें से ज़्यादातर गंभीर नहीं हैं। दवा लेते रहें लेकिन अपने डॉक्टर से बात करें अगर ये दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं। हालांकि अगर आपको त्वचा पर लाल चकत्ते या लालिमा दिखाई देती है तो तुरंत अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा के साथ लंबे समय तक उपचार से ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि हड्डी का कम होना हो सकता है और हड्डी टूटने का खतरा बढ़ सकता है। इसके अलावा Valance O 250 Eazy Glide tablet PR शायद ही कभी आत्मघाती विचारों और व्यवहारों को जन्म दे सकता है। अगर आपका मूड उदास हो जाता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। यह दवा हर किसी के लिए उपयुक्त नहीं हो सकती है। इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको कभी दिल की समस्या, किडनी या लीवर की बीमारी, पेशाब करने में कठिनाई, अवसाद या आत्महत्या के विचार आए हैं। कई अन्य दवाएं इसमें हस्तक्षेप कर सकती हैं और कुछ को एक साथ नहीं लिया जाना चाहिए, इसलिए अपने चिकित्सक को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप यह सुनिश्चित करने के लिए ले रहे हैं कि यह सुरक्षित है। यदि आप गर्भवती हैं तो अपने डॉक्टर से पूछे बिना इस दवा को लेना शुरू या बंद न करें। शराब पीने से बचना चाहिए क्योंकि इससे कुछ दुष्प्रभाव बढ़ सकते हैं और आपके दौरे पड़ने का खतरा भी बढ़ सकता है। आपको अपने डॉक्टर को यह सुनिश्चित करने में मदद करने के लिए बार बार रक्त परीक्षण की आवश्यकता हो सकती है कि आप शुरू करने से पहले और इसका उपयोग करते समय सही खुराक ले रहे हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।